ABPS NEWS.
नमस्कार, एबीपीएस के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत करते हैं। आज हम गांव के विकास और ग्राम पंचायत को लेकर बातचीत करेंगे बहराइच के क्षेत्र बलहा के विधायक अक्षयवर लाल गौड़ जी से। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, आपका स्वागत है हमारे प्रोग्राम में। सर, आपसे बातचीत करते हुए पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो सर, देखते हैं कि सत्तर वर्ष हो गए हमारे भारत के देश की स्वतंत्रता को लेकर, और उसके बाद भी गांव की जो स्थिति बनी हुई है उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, भारत की आज़ादी के बाद या अब से 20 वर्ष पहले की स्थिति से हम जरा शुरू करें। 20 वर्ष पहले गांव की स्थिति, गांव में जाने के लिए सड़कों, सड़कें नहीं थी, कच्चे मार्ग थे और वहाँ पर मकानों की स्थिति ये थी कि खपड़ैल, फूस के मकान, गरीबी, स्कूलों की कमी, पेयजल की कमी, ये सब प्रमुख समस्याएं थी गांव की। लेकिन इधर 20 वर्षों में जब से माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार बनी केंद्र में, एक अभियान चला गांव के विकास के लिए और माननीय अटल जी ने प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना को लागू किया, प्रधानमंत्री आवास योजना लागू किया और उसके तहत उनके प्रधानमंत्री रहते हुए लगभग गांव के प्रमुख गांव जो हैं पूरे भारत के पक्की सड़कों से जुड़े हैं। गांव के अंदर पक्की सड़कें बनी, आवागमन के साधन हुए, गांव का विकास प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आज हम देख रहे हैं कि लगभग 25 प्रतिशत से ज़्यादा लोगों को आवास का आवंटन हुआ है। पेयजल हैंडपंप, इंडिया मार्ग का हैंडपंप लगा है। सरकार पीने के पानी के लिए टंकियों का निर्माण करे, वाटर सप्लाई का कार्यक्रम चल रहे हैं। एक गांव में जहां पर दूर दराज दूसरे गांव में जाने के लिए बच्चों को पढ़ाई के लिए जाना पड़ता था, आज हम देख रहे हैं कि किसी भी गांव को ले ले, आबादी के अनुसार एक गांव में दो प्राथमिक विद्यालय, तीन प्राथमिक विद्यालय उसकी आवश्यकता के अनुसार बन गए हैं। अभी वर्तमान में जब से मोदी जी की सरकार आई है, इसके पहले जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने बहुत पहले कहा था कि भारत का विकास जब तक नहीं होगा जब तक गांव का विकास नहीं होगा। और उन्होंने कहा था अंत्योदय। अंत्योदय का मतलब होता है कि अंतिम पादान पर खड़े व्यक्ति का विकास, यानी गांव के सबसे गरीब व्यक्ति का विकास। यदि भारत के विकास को देखना है तो हमें उस अंतिम व्यक्ति के विकास को देखना होगा। हम बड़े धनी लोगों के विकास को देख करके, शहर के विकास को देखकर नहीं कह सकते कि आज भारत का विकास हो गया। भारत का विकास देखना हो तो गांव के विकास को देखें कि कितना विकास हुआ है। और निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि इन 20 वर्षों के अंदर गांव के शिक्षा के मामले में, रहन सहन सहन के मामले में, विद्यालयों के मामले में, सड़कों के मामले में, अभी भारतीय जनता पार्टी ने पंडित दीन दीनदयाल उपाध्याय ज्योति ग्राम योजना के अंतर्गत हर गरीब के घर में बल्ब लटकाने का, लाइन देने का संकल्प लिया है और उसको हम पूर्ण कर रहे हैं। आने वाले एक वर्ष के अंदर कोई भी घर ऐसा नहीं बचेगा भारत के अंदर जिसके अंदर हर प्रत्येक गांव में बिजली न पहुंच जाए। आज अनुवय आबादी के अनुसार आज हम विद्यालयों की स्थापना कर रहे हैं। आज विद्यालयों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए वर्तमान सरकार ने, केंद्र और प्रदेश की सरकार ने, दोनों ने बच्चों को अच्छा यूनिफॉर्म दिया, जूते मोजे हमने दिया, उनके भोजन के मिड डे मील की व्यवस्था पहले से थी। हमने इस बार बच्चों को स्वेटर देने की योजना चलाई। अभी गांव के अंदर बरसात में बहुत देख रहे थे हम लोग कि जब से सपा बसपा की 10 साल में यहाँ पर 15 साल सरकार थी, सड़कें टूट गई थी। वर्तमान सरकार ने सड़कों का पुनरुद्धार कराया। आज हम लोगों को खुशी है कि हर विधानसभा क्षेत्र के अंदर जितनी भी सड़कें थी उनमें से पंचानवे प्रतिशत सड़कों का रिपेयरिंग हो चुका है। जो बाकी है वही इस महीने के अंदर हम लोग देख रहे हैं कि जल्द से जल्द पूरा हो जाएगा। तो जब से आज़ादी भारत की आई और उसके बाद 20 वर्ष पहले की जो स्थिति थी, आज आमूल चूल परिवर्तन हुआ है। आज गांव में रहने वाले लोगों को, जो गरीब व्यक्ति हैं, उनको दो रुपए किलो में सरकार गेहूं, तीन रुपए में चावल दे रही है, पैंतीस किलो उनको दिया जाता है। तो इस प्रकार गरीबों की सहायता और माननीय नरेंद्र मोदी जी की जो सरकार है, हमने पिछले वर्ष एक, एक संकल्प लिया था कि पंडित दीनदयाल जी के सौवीं जयंती पर हम लोगों ने पूरे भारत को गरीब वर्ष हमने मनाया, गरीब वर्ष के रूप में लिया और कि हर गांव का किस प्रकार हम लोग विकास करें। और उस गरीब वर्ष में एक साल के अंतर्गत गरीबों के विकास के लिए केंद्र और प्रदेश की सरकारों ने बहुत कुछ किया है। यह कहना किसी का कि कुछ हुआ ही नहीं, बिल्कुल सरासर गलत है। आज अगर गांव की स्थिति देखनी है तो हम गांव के अंदर जाएं। हाँ, ये बात सही है कि आवश्यकता के अनुसार अनुपात में कम विकास हुआ है। शहर की अपेक्षा जितनी आवश्यकता गांव के लोगों को है उतना अभी नहीं हो पाया है। उसको आने वाले दिनों में हर बड़े शहरों को या छोटे-छोटे कस्बों को आज फोर लेन से सिक्स लेन से कहीं भी जाइए आप देखिए, जो टू लेन की सड़कें थी आज फोर लेन सिक्स लेन हो रही हैं। गांव के अंदर बिजली पहुंच रहा है। उद्योग धंधा के करने के लिए हमारी योगी जी की सरकार ने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का हमने संकल्प लिया है कि उस जिले में पैदा होने वाले एक चीज को हम बहुत ही सुंदर ढंग से उसको बनवा करके और उसको हम उसका उस जिले का विकास करेंगे, उसकी बिक्री कराएंगे कि लोगों को काम मिले, युवाओं को काम मिले। भारत सरकार ने युवाओं के लिए बहुत कुछ काम किया, हम सब लोग जानते हैं। स्टार्टअप योजना गरीबों के लिए, महिलाओं के लिए हमारी केंद्र और प्रदेश की सरकार ने, हम सभी लोग जानते हैं, उज्ज्वला योजना के अंतर्गत पांच करोड़ में से लगभग तीन करोड़ अस्सी लाख महिलाओं को भारत में गैस का कनेक्शन फ्री में दिया गया। भारत सरकार ने इसको बढ़ाकर बढ़ा, बढ़ाने का विचार कर रही है, उसको बढ़ा करके सात करोड़ लोगों को देने का विचार कर रही है। आने वाले दिनों में जो गरीब परिवार हैं उन प्रत्येक घर में रसोई गैस फ्री में केंद्र सरकार के देने की योजना है। उनके हम हमारे प्रधानमंत्री जी ने गांव में रहने वाले गरीबों के लिए निःशुल्क में खाता खुलवाया। हम जानते हैं कि बत्तीस करोड़ से ज्यादा लोगों ने खाता खुलवाया प्रधानमंत्री जन धन योजना के लिए। हम नब्बे पैसा प्रतिदिन दे करके हम अपना जीवन बीमा कराते हैं। फसल बीमा योजना उत्तर प्रदेश में देखिए, अभी प्रत्येक किसान का जिन्होंने ऋण लिया था मार्च 2016 तक के हर उस किसान का जिस जिसने कर्ज लिया था एक लाख रुपए तक का ऋण हम लोगों ने माफ किया। और स्वयं मैं अपनी मैं अपने विधानसभा में पंद्रह हजार लोगों को बलहा विधानसभा में मैंने सबको सर्टिफिकेट दिया। तो इस प्रकार गरीबों के लिए जैसा माननीय पंडित दीनदयाल जी उपाध्याय जी का जो सोच था कि भारत गांव में बसता है और भारत जब ही आत्मनिर्भर होगा, हम भारत माता को परम वैभव के शिखर पर पहुंचाना चाहते हैं, तो निश्चित तौर पर हमें गांव की जो समस्याएं हैं उन्हें दूर करना पड़ेगा। और आज हमारी योगी जी की सरकार ने कहा है किसानों के आमदनी को हम इस पर दोगुना करेंगे। अभी केंद्र का जो बजट आया, आप लोगों ने देखा होगा कि किसान आधारित बजट पहली बार किसी सरकार ने पेश किया और अभी 16 तारीख को उत्तर प्रदेश का भी बजट आने वाला है, वो भी किसानों के को ही आधार मान करके, गांव को ही मान करके, गरीबों को ध्यान में रख करके यह बजट पेश होने वाला है। आप लोग देखिएगा आने वाले दिनों में निश्चित रूप से जो हमारे पूज्य महात्मा गांधी जी ने जो सपना देखा था, जिन्होंने हिंदुस्तान को हमारे लोगों ने बलिदान देकर आज़ाद कराया, उनके सपनों को यह सरकार केंद्र और प्रदेश की पूरा करेगी और गांव का विकास करेगी।
सर, हम सहमत हैं कि विकास के कार्य हो रहे हैं, लेकिन फिर हम आ, हमारी अखिल भारतीय सभा की ओर से एक गांव में एक सर्वे किया जा रहा है, जिसमें हमने पाया कि बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं, वहाँ विद्यालय हैं जो अभी भी उसमें टीचर नहीं पहुँचे हैं, वहाँ के जो अस्पताल हैं वहाँ डॉक्टरों को दवाएं नहीं मौजूद हो रही हैं, तो उस पर कहाँ तक प्रशासन क्या काम कर रही है?
देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने निर्णय लिया है कि अभी हमारे जिले में हम लोगों ने मांग किया था, बहराइच जिले में छियालीस डॉक्टर सरकार ने भेजे। प्राइवेट डॉक्टरों को या जो नौकरी छोड़ चुके हैं उनसे आग्रह किया जा रहा है कि आप आइए सेवा दीजिए और गांव के सुदूर गांव में जो अस्पताल बने हैं जिनमें डॉक्टर्स नहीं थे, आज डॉक्टरों को पहुंचाया जा रहा है। ये हम हर जिले में हम जाकर देख देखें तो लग, देखने को मिलेगा। ग्रामीण बताएंगे कि हमारे अस्पताल में पहले डॉक्टर नहीं थे, आज डॉक्टर आ रहे हैं। निश्चित रूप से अध्यापकों की कमी है, उसको हमारी सरकार ने कहा है कि हम बहुत तैंतालीस हजार से ज़्यादा अध्यापकों की भर्ती करके, चूँकि अभी शिक्षा मित्र का और उसका सब कुछ चल रहा है मुकदमा, उसके आधार पर हर विद्यालय में जो बच्चे के अनुपात के अनुसार अध्यापकों को रखने का संकल्प भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है।
सर, ओडीएफ में जो हम लोग शौचालय की उपलब्ध कराए जा रहे हैं गांव प्रशासन की तरफ से गांव में, तो उसमें जब वो धनराशि लाभार्थी के में जाती है तो फिर केस प्रधान के ऊपर क्यों किया जाता है?
नहीं, उसका कारण है, देखिए आज भी गांव के अंदर रहने वाली जनता भोली भाली है, कुछ लोग अशिक्षित भी हैं और जो प्रधानगण हैं, जब भारत सरकार और प्रदेश सरकार उन लाभार्थियों के खाते में सीधे सीधे धन भेज रही है तो प्रधान जाके कहता है कि वो पैसा निकालिए, उसका बालू सीमेंट मंगाना मंगाना है, आपका बनना है, और वो जो पासबुक है वो प्रधान के हाथ में रहता है। गांव के अंदर स्थिति आज ही हम लोग देखते हैं कि बहुत लोग आके शिकायत करते हैं कि पासबुक प्रधान के पास है, राशन कार्ड जो है कोटेदार के पास है। तो वो प्रधान जो है जनता के ऊपर दबाव डालते हैं और वो कहते हैं कि लाइए हम रुपया निकाल दें। भोला भोला आदमी कहता है कि, कि अगर आप नहीं निकालिएगा, हमारे साथ हम सहयोग नहीं कीजिएगा तो आपका आवास नहीं बनेगा, आपका शौचालय नहीं बनेगा। इसलिए जो लाभार्थी हैं निश्चित रूप पर हम लोग देखते हैं कि उनको डरा धमका करके या किसी न किसी प्रकार से उनका पासबुक लेकर के वहाँ के लोग शौचालय का पैसा निकाल लेते हैं और फिर उस लाभार्थी को जितना मटेरियल मिलना चाहिए उतना मटेरियल नहीं उपलब्ध कराते हैं। इसकी जांच भी हो रही है, इसलिए प्रधानों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है कि आप क्यों इसमें लाभार्थी और सरकार के बीच में आप कहां से आ गए। सीधे सीधे धन जब लाभार्थी के खाते में जा रहा है तो बिचौलिए क्यों आ रहे हैं? और इस बात को बड़े कड़ाई से किया जा रहा है कि यदि लाभार्थी जब प्रार्थना पत्र देता है कि हमारा धन इन्होंने आहरित कर लिया, तो उन प्रधान जी के या जो भी व्यक्ति हैं जो बिचौलिए हैं उनके खिलाफ सरकार कार्रवाई कर रही है।
सर, जब मतलब बीजेपी की सरकार जब आई थी तो उसमें संसद सांसद द्वारा सभी सांसदों द्वारा एक एक गांव लिया गया था गोद, उस पर किस तरह के सांसद काम कर रहे हैं?
देखिए, हमारे यहाँ अब, अब बहुत दूर की तो बात नहीं करूंगा। हमारे यहाँ हम बहराइच लोकसभा क्षेत्र के अंदर एक गांव का चयन हुआ था मटही। उस गांव में चौदह किलोमीटर पक्की सड़क का निर्माण हो रहा है। वहाँ पर आवास, हैंडपंप, बिजली की उपलब्धता ये प्राथमिकता के आधार पर किया जा रहा है। लगभग इस महीने तक वो चौदह किलोमीटर जो सड़क है बन के तैयार हो जा रही है। और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने हम लोग से भी, विधायकों से भी आग्रह किया था कि हम लोग प्रत्येक विधायक अपने तरफ से एक प्राथमिक विद्यालय को गोद लें। हमने भी अपने क्षेत्र में हमने एक विद्यालय को गोद लिया है, उसकी रंगाई पुताई दूसरे ढंग से कराया है, वहाँ पर मेज कुर्सी को उपलब्ध बनवा करके अपने तरफ से दिया गया है, वहाँ पर बिजली पहुंचाई जा रही है और छात्रों का लगे कि यहाँ पर हम भी जो शहर में बच्चे पढ़ने जाते हैं उन्हीं के समान हमको भी वो सब सुविधा मिल रही है, हम भी उनकी तरह बने। आज उनके अंदर ग्रामीण बच्चों के अंदर जो गरीब हैं उनके अंदर भी एक बहुत अच्छी भावना जागृत हो रही है कि हम भी उनके समान हैं। हम लोगों ने स्वयं एक विद्यालय लिया है, सांसद ने एक ग्राम का को गोद लिया है, उनका वो विकास कर रहे हैं। और निश्चित रूप से कहीं आप किसी भी गांव में चले जाइए, आपको दिखाई देगा कि सांसद के द्वारा लिए गए गोद लिए गए गांव में काम हो रहा है।
सर, आने वाले समय में भाजपा की विकास के लेके गांव के क्या योजनाएं हैं?
देखिए, जैसे मैंने आप कहा कि हमारे प्रधानमंत्री जी की वो स्वयं गरीब हैं, उनका कांग्रेस के लोग या अन्य दल के लोग उनका मजाक भी उड़ाते हैं, चाय वाला है, कोई कुछ कहता है, लेकिन वो दूसरे लोग गरीब, गरीबी क्या उसको किताबों में पढ़े होंगे, गरीब गरीब गरीब, और एक व्यक्ति नरेंद्र मोदी जी गरीबी में पैदा हुए। तो गरीबों के बारे में जो कुछ करना चाहते उन्होंने चुनाव के पहले कहा था कि यदि मैं प्रधानमंत्री बना तो हिंदुस्तान के गरीबों के लिए मैं बड़ा बड़ा काम करूंगा। और आज वो सारा काम आप देख रहे हैं कि तैंतालीस प्रकार की योजनाएं गरीबों के लिए चल रही है, जिसको हम लोग गांव के अंदर देख रहे हैं विकास के लिए। युवाओं के लिए अलग से योजनाएं, महिलाओं के लिए सबसे बड़ा काम तो हमारी केंद्र की सरकार ने महिलाओं के लिए किया, प्रसव के लिए उनका उज्ज्वला योजना के अंतर्गत उन्हीं के नाम से गैस कनेक्शन देना, उन्हीं के नाम से हम बिजली का कनेक्शन दे रहे हैं, उनको सुरक्षा प्रदान करना, किसानों का फसल बीमा योजना लागू करना, महिलाओं के लिए इस सरकार ने बहुत बड़ा काम काम करती आ रही है, आगे भी योजनाएं उनके लिए बनाई गई हैं। और जो ये बजट उत्तर प्रदेश का भी आने वाला है, जिस प्रकार हमारे केंद्र के का जो बजट आया है, गरीब, गांव और किसान, उसी के के तरह उत्तर प्रदेश का भी जो बजट है, गांव, गरीब, किसान और नौजवान के लिए होगा, जो बेरोजगार नौजवान है उसको ध्यान में रख के बनाया जा रहा है। जो बहुत दिनों से जो कांग्रेस 50 साल तक शासन किया केंद्र में, आज जो पूछती है मोदी जी ने चार साल में क्या किया, मोदी ने जो चार साल में वो कर दिया जो तुम 50 साल में नहीं कर पाए। उत्तर प्रदेश में सपा के लोग आज किस मुंह से बात करते हैं शांति व्यवस्था की? आज हर तरह अपराधी डरा हुआ है, बड़े बड़े अपराधी अपना बेल कैंसिल करा करके जेल के अंदर भागे जा रहे हैं, क्योंकि आज गुंडों का राज समाप्त हो गया। आज आम जनता उत्तर प्रदेश की शांतिपूर्वक रहना चाह रही है, रह रही है, और क्योंकि प्रदेश और केंद्र की सरकार उनके विकास के लिए, उनके सुख सुविधा के लिए कृत संकल्प है, और दोनों हमारी सरकारें केंद्र और प्रदेश की गांव के विकास के लिए, शहर के विकास के लिए योजना बना करके काम कर रही है। अभी आप देखेंगे कि इस इक्कीस तारीख को लखनऊ में आपके समिट होने जा रहा है, जिसमें देश विदेश के बड़े बड़े उद्योग घराने आ रहे हैं और उत्तर प्रदेश में उद्योग लगाने के आज उनकी इच्छा है कि हम उत्तर प्रदेश में उद्योग लगावें। आज उन, उनको ऐसा वातावरण मिला है, गुंडा राज समाप्त हो गया है कि उनको भरोसा हो गया है कि उत्तर प्रदेश में उद्योग लगाएंगे तो निश्चित रूप से हम सुरक्षित रहेंगे, हमारा उद्योग सुरक्षित रहेगा। आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश की भारत का उत्तम प्रदेश बन के रहेगा, ये हम सभी लोग जानते हैं।
सर, चलते चलते आप गांव के विकास को लेकर कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, गांव के लिए अभी हमें बहुत कुछ करना है। जैसे one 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 district one product हमारे जो मुख्यमंत्री जी ने कहा है, जिस दिन लागू हो जाएगा तो जो हमारे गांव के जो नौजवान आज गुजरात, पंजाब, हरियाणा की तरफ रुख करके जाते हैं, उनका वहाँ पर जाना रुक जाएगा। और गांव जब हर जिले के अंदर उद्योग स्थापित हो जाएगा, किसानों को सहूलियत मिल रही है, तो निश्चित रूप से हमारा गांव का जो है विकास का जो गति रुका था, बहुत तेजी से जो बढ़ रहा है उनका विकास गांव का, निश्चित रूप से एक आने वाले दिनों में हमारे गांव का विकास उसी तरह से होगा जिस प्रकार से हम लोग कहते हैं, गुजरात मॉडल की चर्चा करते हैं। निश्चित रूप से हमारे उत्तर प्रदेश का भी उसी प्रकार से विकास होगा और हमारा उत्तर प्रदेश चार वर्ष के अंदर भारत का उत्तम प्रदेश बनेगा। ये भारतीय जनता पार्टी का संकल्प है। ये पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के प्रति हम लोग समर्पित हैं कि उन्होंने जो सपना देखा था उसे आज हम पूर्ण करें और आज भारत विश्व की महान शक्तियों में हमारी गिनती हो रही है। आज कुवैत जैसे देश में मंदिर की आधारशिला रखी जा रही है। आज अमेरिका के राष्ट्रपति हमारे देश के प्रधानमंत्री के साथ प्रधानमंत्री जी के पीछे चलते हैं। आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर दस-दस देशों के राष्ट्राध्यक्ष आकर के हमारे यहाँ शिरकत करते हैं, हमारे गणतंत्र के परेड को, हमारे विकास को देख रहे हैं। ये बहुत बड़ी उपलब्धि भारत की है।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल से जुड़ने के लिए। नमस्कार।